तो दोस्तों आवेदन पत्र कैसे लिखा जाता है उन्हीं के बारे में हम इस वीडियो में जानेंगे। सबसे पहले हम यहाँ पर लिखेंगे सेवा में, सेवा में श्रीमान, सेवा में श्रीमान प्रधानाध्यापक, प्रधानाध्यापक महोदय। ये तो हम लिख दिए सेवा में श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय। अब हमको यहाँ पे लिखना है अपने स्कूल का नाम, जो भी स्कूल होगा यहाँ पे, यहाँ पे लिख देंगे स्कूल का नाम, स्कूल का नाम। सेवा में श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय, और यहाँ पे स्कूल का नाम लिखने के बाद विषय, यहाँ पे लिखेंगे विषय, विषय में दे देंगे हम छुट्टी के संबंध में, या फिर जो भी विषय हो जैसे कि शादी विवाह कुछ भी रहे तो वो यहाँ पे हम डाल सकते हैं। तो लिखेंगे इसमें हम छुट्टी के संबंध में, यानी कि हमको छुट्टी लेना है इसलिए हम छुट्टी के संबंध में यहाँ पे लिख दिए हैं। अब लिखेंगे द्वारा, द्वारा का मतलब हुआ किसके द्वारा आप छुट्टी लेना चाहते हैं। तो हम जो हैं वर्ग शिक्षिका महोदय, वर्ग शिक्षिका महोदय, वर्ग शिक्षिका महोदय के माध्यम से हम छुट्टी लेना चाहते हैं। अगर आपका क्लास टीचर लड़का है तो आप शिक्षक लिखिएगा, अगर लड़की है तो शिक्षिका। अब हम जानेंगे यहाँ पे, यहाँ तो हो गया सेवा में श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय, स्कूल का नाम, विषय, द्वारा। अब यहाँ पर होगा महाशय, महाशय, यहाँ पे कोमा देंगे, उसके बाद लिखेंगे सविनय निवेदन, सविनय निवेदन यह है कि, यह है कि मैं बुखार से पीड़ित हूँ, मैं बुखार से पीड़ित हूँ, इसलिए मैं विद्यालय आने में असमर्थ रहूँगा या रहूँगी, इसलिए मैं विद्यालय आने में, आने में असमर्थ रहूँगा या फिर रहूँगी। यानी जो लड़की रहेगी या रहेगा तो रहूँगा लगाएगा, बस।
लड़का रहेगा रहूँ।
सविनय निवेदन यह है कि मैं बुखार से पीड़ित हूँ इसलिए मैं विद्यालय आने में असमर्थ रहूँगी। अतः श्रीमान से निवेदन है, अतः श्रीमान से, अतः श्रीमान से निवेदन है, निवेदन है कि मुझे जल्द से जल्द छुट्टी देने का कृपा करें, जल्द से जल्द। ये जो लाइन दिए हैं इसका मतलब होता है से, इसका मतलब होता है से, जल्द से जल्द छुट्टी देने का कृपा करें। अब तो हो गया कृपा करें, इसके लिए मैं श्रीमान का सदा आभारी रहूँगा या रहूँगी। यहाँ पे लिखेंगे इसके लिए मैं श्रीमान का श्रीमान का सदा आभारी रहूँगा या यहीं पे लिख देते हैं रहूँगी। यहाँ पे लिखेंगे आपका आज्ञाकारी छात्र या फिर छात्रा। अपना यहाँ पे नाम, रोल नंबर, वर्ग, ये सब लिखने के बाद यहाँ पे दिनांक लिख के जमा कर देना है। तो इसमें हम क्या समझेंगे, आ, ये जो क्वेश्चन है बोर्ड एग्जाम में पाँच नंबर का हर साल आपको मिलेगा, क्योंकि ये बोर्ड एग्जाम में हर साल पाँच अंक का फिक्स है। जब से हम पढ़ रहे हैं तब से देख रहे हैं कि आवेदन पत्र जो है हर साल पूछता है और इसको सीखना भी चाहिए ताकि आप पाँच अंक जो है आसानी से ले सके। पहला कंडीशन है इसमें हम लिखे हैं सेवा में श्रीमान प्रधानाध्यापक महोदय। आप यहाँ पे कुछ भी बैठा सकते हैं, सेवा में तो पहले रहबे करेगा, अब प्रधानाध्यापक महोदय की जगह पे अगर आप नगर परिषद से रिलेटेड लिखते हैं तो यहाँ पे लिखेंगे श्रीमान नगर परिषद या फिर सेवा में नगर परिषद महोदय, यहाँ पे लिख देंगे सेवा में नगर परिषद महोदय। और यहाँ पे है स्कूल का नाम, तो आप अपने कॉलोनी का नाम, जो गांव का नाम है उसका दे सकते हैं नाम। उसके बाद है यहाँ पे विषय, छुट्टी के संबंध में अगर किसी का मान लीजिए भाई का शादी है तो उसमें हम लिखेंगे कि मेरे भाई का शादी है, यानी कि मेरे भाई के शादी के संबंध में हमको छुट्टी चाहिए। तो द्वारा में हम जैसे लिखे वर्ग शिक्षिका महोदय, तो उसमें भी वो लिख सकते हैं वर्ग शिक्षिका महोदय, अगर लड़की है तो शिक्षिका, लड़का है तो शिक्षक। अब हम जोड़ेंगे यहाँ पे है महाशय, महाशय में हम क्या बोले हैं, महाशय सविनय निवेदन यह है कि मैं बुखार से पीड़ित बीमार।
मतलब होता है पीड़ित।
पीड़ित का मतलब होता है बीमार, और यहाँ पे हम लिखे हैं कि सविनय निवेदन यह है कि मैं बुखार से पीड़ित हूँ, इसलिए मैं विद्यालय आने में असमर्थ रहूँगा या रहूँगी। तो असमर्थ का मतलब हुआ हमको अभी समर्थ नहीं है, यानी कि हम काम नहीं कर सकते। अ का मतलब होता है नहीं, समर्थ का मतलब हुआ समर्थन करना। और रहूँगा रहूँगी का मतलब हो गया यहाँ पे अगर लड़का है तो रहूँगा का प्रयोग करेंगे, लड़की है तो रहूँगी का। और उसके बाद नीचे में है अतः श्रीमान से निवेदन है कि मुझे जल्द से जल्द छुट्टी देने का कृपा करे, यानी कि श्रीमान का मतलब हुआ प्रिंसिपल से निवेदन कर रहे हैं कि हमको जल्दी से जल्दी छुट्टी देने का कृपा करें। इसके लिए मैं श्रीमान का सदा आभारी रहूँगा या रहूँगी।
तो रहूँगा या रहूँगी तो समझिए रहे हैं कि लड़का और लड़की का बात हो रहा है, यहाँ पे दिनांक लिख देंगे और आपका क्या कार्य छात्र या छात्रा, उसके बाद यहाँ पे नाम, रोल नंबर, वर्ग, इन सबको लिखने के बाद पूरी तरह से भर के सिग्नेचर उग्नेचर होगा अपना सर मैम करेंगे। ये सब करने के बाद आप जमा कर दीजिएगा तो आपको छुट्टी भी मिल जाएगा स्कूल में। और साथ ही साथ अगर बोर्ड एग्जाम में इसको बना के आते हैं इस तरह से तो आपको पाँच अंक जो है फिक्स है। ज़्यादा लंबा नहीं करना है, ना ही ज़्यादा चौड़ा करना है, जो सटीक है वो लिख के नंबर उठाना। अगर आपको वीडियो पसंद आ जाए तो चैनल को लाइक कमेंट से सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में।